दिल्ली के सीएम पर गंभीर आरोप, भाजपा ने लगाया कत्ल का आरोप। ये क्या बोल रहे हैं भाजपा प्रवक्ता? ऐसा कौन सा सच है जो केजरीवाल ने छुपाया? आखिर दिल्ली में हो क्या रहा है? आप झूठी या भाजपा का आरोप गलत?
जब कातिल कत्ल करता है ना, वो कितना भी होशियार कातिल क्यों ना हो, खून के धब्बे कहीं ना कहीं छुट जाते। कत्ल किया है केजरीवाल जी ने हजारों करोड़ों लोगों के विश्वास का। नौ समन अठारह बहाने, मगर ये बहाने चलने वाले नहीं हैं। चलिए पर्दाफाश किया जाए। जब कातिल कत्ल करता है ना, वो कितना भी होशियार कातिल क्यों ना हो, खून के धब्बे कहीं ना कहीं छुट जाते हैं और अंततोगत्वा कानून कातिल तक पहुंचता ही है। कत्ल किया है केजरीवाल जी ने हजारों करोड़ों लोगों के विश्वास का। कत्ल किया है केजरीवाल जी ने सच्चाई का। कत्ल किया है केजरीवाल जी ने विकास का, और उसके एविडेंसेस, उन खून के धब्बों के छींट चारों ओर फैले हुए हैं और तभी उन्हें समन दिया जा रहा है। उन छींट के कुछ धब्बे आज हम आपको यहां दिखाएंगे, उनके झूठ के पुलिंदे आपके सामने आज हम खोलेंगे। आप जान के आश्चर्यचकित हो जाएंगे। नौ समन अठारह बहाने, नौ समन अठारह बहाने। आप याद करिए, जब पहला समन आया था तो बहाना क्या था? दिवाली है। जब दूसरा समन आया तो बहाना क्या था? गवर्नेंस महत्वपूर्ण है। तीसरा समन आया था तो बहाना क्या था? मैं विपसना करने गया हूं। चौथा समन आया तो बहाना क्या था? असेंबली चल रही है। पांचवा समन आया तो बहाना क्या था? मध्य प्रदेश में चुनाव चल रहे हैं, मैं कैसे आ जाऊं जी, मुझे तो भाषण करना है। नौ समन अठारह बहाने, मगर ये बहाने चलने वाले नहीं हैं। कल से टेक्निकल बहाने दिए जा रहे हैं, और वो टेक्निकल बहाने क्या हैं? अरे कोर्ट में तो इन समन्स को खारिज कर दिया, कोर्ट में तो हमें बेल मिल गया, फिर किस आधार पर ईडी हमें बुला रही है, फिर किस आधार पर जांच एजेंसी समन भेज रही? ये जो पहला प्रश्न है, क्या कोर्ट ने इन समन्स को खारिज किया है? जो बार-बार aam aadmi party के सबसे बड़े नेता अरविंद केजरीवाल जो बार-बार कह रहे हैं कि ये समन्स इलीगल है, आर दे इलीगल? क्या ये इलीगल है, गैर कानूनी है? चलिए पर्दाफाश किया जाए।
यह दस्तावेज है। दस्तावेज क्या कहती है, क्या दस्तावेज है? ये समन्स इलीगल है, इन पर रोक लगाया जाए, इस विषय को लेकर अरविंद केजरीवाल जी Rouse Avenue Court में गए थे। तो पंद्रह हजार के मुचलके पे बाहर है अरविंद केजरीवाल, और उस पे ऐसी मूछे ताव मार रहे हैं जैसे पता नहीं क्या कर दिया। वो तो ऐसे ऐसे मूछे करके कल से बता रहे हैं कि देखो जी मैं तो बेल पे बाहर हूं, मैं तो बेल मिल गया है, मुझे बेल मिल गया है। मतलब जिसको बेल मिल गया है वो कातिल नहीं है, जिसको बेल मिल गया है उसने भ्रष्टाचार नहीं किया। मतलब कुछ तो गड़बड़ी थी ना जो बेल लेने की नौबत आई। अगर आप दूध के धुले होते, पाक साफ होते, तो बेल की आवश्यकता क्या पड़ती। अरविंद जी, आज आप उसी लीग में खड़े हो गए हो जिस लीग में सोनिया, राहुल और रॉबर्ट वाड्रा खड़े हैं।